हेलो Trick book लवर्स, आज मैं बात करने वाला हूँ इतिहास के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जिसका नाम है
गुप्त वंश।
यदि आपको पता नहीं है तो मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पे यानी कि Trick book चैनल के ऊपर मैंने आपको पूरी की पूरी हिस्ट्री एनिमेटेड वीडियोज़ के साथ करवाई है और आगे भी मैं करवा रहा हूँ। जिन्हें भी वो वीडियोज़ देखना है वो मेरे चैनल में जा कर के और प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकता है, जिसका नाम है हिस्ट्री, और उस प्लेलिस्ट की लिंक मैं वीडियो को लास्ट में भी आपको दे दूँगा। तो बात करते हैं हम गुप्त राजवंश के बारे में। गुप्त वंश की स्थापना उपगुप्त ने की थी। गुप्त वंश का प्रथम सम्राट चंद्रगुप्त था। इसकी शादी लक्ष्मी राजकुमारी से हुई थी। गुप्त संवत की शुरुआत चंद्रगुप्त ने ही की थी। Very very important topic. Chandragupta प्रथम का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त हुआ, जिसको लेकर के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बारह शासकों को पराजित करने के कारण इसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि हरीषेण था और इसने इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की रचना की थी। समुद्रगुप्त विष्णु का उपासक था और इसे अश्वमेघ कर्ता की उपाधि धारण की थी। समुद्रगुप्त संगीत का प्रेमी था। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जाता है कि उसके सिक्कों के ऊपर वीणा का चिन्ह अंकित था। समुद्रगुप्त ने विक्रमांक की उपाधि धारण की थी। इसे कविराज भी कहा जाता है। देखिए, आपके एग्जाम के अंदर आपको ऐसे क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट जरूर ध्यान रखना है। बहुत सारा सिलेबस है, बहुत सारा पोर्शन है, आपको काफ़ी सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं। ऐसे में आपको सारी चीज़ें ध्यान में नहीं रहती है और सबसे ज़्यादा जो चीज़ें हम बोलते हैं वो हमारा जीके का पोर्शन ही रहता है। और मेरी यही कोशिश है कि मैं इसी को ध्यान में रख करके आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाऊं और उन क्वेश्चंस को इमेजेस के थ्रू करवाऊं ताकि वो आपके दिमाग में फीड हो जाए। हमारा माइंड विजुअलाइजेशन टेक्निक के ऊपर काम करता है, यानी कि जो भी हम चीज़ देखते हैं वो हमारे माइंड जल्दी कैप्चर करता है। यदि मैं आपसे बोलूँ एप्पल, तो आपके माइंड में ये एप्पल आएगा, ना कि ए डबल पी एल ई ये। हालांकि हमने बचपन से पढ़ा है A double P L E वाला। सो इसीलिए मेरी वीडियो जो है वो बाकी सारे यूट्यूब चैनल से डिफरेंट है थोड़ी सी। मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं आपको इन दस मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जल्दी से जल्दी वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करवाने का मकसद पूरा कर सकूं। सो इसी को ध्यान में रख के मैं वीडियो बना रहा हूँ और इसलिए यदि आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और इन वीडियोज़ को शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने व्हाट्सअप या फिर टेलीग्राम ग्रुप में या फिर अपने उन सभी दोस्तों के साथ में जो कि आपके साथ पढ़ाई करते हैं, किसी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी करते हैं। अब फिर से आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में चीनी यात्री फाह्यान भारत आया था। नालंदा जो विश्वविद्यालय है वो उसकी स्थापना कुमार गुप्त ने की थी। अंतिम गुप्त शासक जो था वो विष्णुगुप्त था। तो यहाँ पे मैंने आपको गुप्त वंश के बारे में बताया है, तो मैं आपको थोड़ा सा रिवीजन करवाऊंगा। ये एक छोटा सा ही टॉपिक था और इसके मैंने क्वेश्चंस आपको लगभग कंप्लीट करवा दिए हैं। कुछ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बचे हैं, वो मैं आपको इस छोटे से रिवीजन के बाद में आपको कंप्लीट करवाऊंगा। गुप्त वंश की स्थापना उपगुप्त ने की थी और उपगुप्त जो है वो प्रथम सम्राट था जिन्होंने गुप्त संवत की स्थापना की थी।
चंद्रगुप्त का बैठा हुआ समुद्रगुप्त और उसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। यह संगीत का प्रेमी था और इसने विक्रमांक की उपाधि धारण की थी। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त ने की थी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने एक क्वेश्चन एग्जाम के अंदर देखा है। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। गुप्त सम्राट वैष्णव धर्म के अनुयायी थे और विष्णु का वाहक गरुड़ गुप्तों का राजचिन्ह था। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में संस्कृत भाषा का सबसे प्रसिद्ध कवि कालिदास थे। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहने वाले आयुर्वेदाचार्य धन्वंतरी थे। तो देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के बारे में ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इनको तो रट्टा ही मार लीजिएगा। यानी कि सबसे प्रसिद्ध कवि कालिदास थे और जो आयुर्वेदाचार्य थे वो धन्वंतरी थे। क्वेश्चन ऐसा आता कि किन के दरबार में थे, तो आपका आंसर होगा चंद्रगुप्त द्वितीय। आर्यभट्ट ने आर्यभट्टियम एवं सूर्य सिद्धांत की रचना की थी। सर्वप्रथम आर्यभट्ट ने बताया था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, यानी कि जिस टाइम विज्ञान का आविष्कार नहीं हुआ था उस वक्त भारत के इस आर्यभट्ट ने बता दिया था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। संस्कृत गुप्त शासकों की राजकीय भाषा थी। सांस्कृतिक उपलब्धियों के कारण गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है, तो भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग गुप्त काल को कहा जाता है। तो यह था गुप्त वंश से रिलेटेड टॉपिक। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। चैनल को यदि आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उस प्लेलिस्ट को भी वॉच आउट कर लीजिएगा यदि आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हो तो। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए या फिर आपको कौन सी चीज़ें इस वीडियो में अच्छी लगी हैं और कौन सी चीज़ें इस वीडियो की कमियां रही हैं। अच्छे हैं मुझे मोटिवेट करेंगी और जो कमियां हैं वो मुझे बताएंगी मुझे किस तरीके के इम्प्रूवमेंट की और ज़रूरत है।